हेलो बच्चों नमस्कार। एक सटीक एनालिसिस आपके सामने लाया हूं जिसे देखकर आप ये कहेंगे कि वास्तव में यही एक एनालिसिस है जो यूट्यूब पर देखना था। प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं 15 अक्टूबर, भले ही मैं वीडियो आज 18 अक्टूबर को बना रहा हूं, लेकिन ये डाटा 15 अक्टूबर का है। 15 अक्टूबर तक टोटल कितने फॉर्म भरे गए हैं और जिसने भी गलत जोन में फॉर्म डाल दिया है उसे जोन चेंज करने का ऑप्शन भी खुल गया है। तो आइए समझा देता हूं, एक बेहतरीन एनालिसिस रेडी किया है जहां पर मैंने green zone, yellow zone, double red zone ready किया है, जहां पर मैं समझा पाऊंगा आपको एक मैप के थ्रू कि कहां पर आपने अगर गलती से फॉर्म भर दिया है। और देखो सबसे बड़ा मुद्दा मैंने उस दिन भी कहा था, अगर मैं फॉर्म भर रहा हूं तो देखो सबसे पहले अपनी सहूलियत देखो। बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं सर नौकरी, अरे मान लो तुमने चेन्नई नौकरी ले ली तो तुम चेन्नई रोज जॉब करने रहोगे, पूरी जिंदगी काटनी पड़ेगी, म्यूचुअल नहीं मिलता है, जोन चेंज नहीं होते हैं। तो भैया अगर आप RRB NTPC तैयारी कर रहे हो तो आओ ये वीडियो आपके लिए। लेकिन एक छोटा सा एनालिसिस 30 सेकंड का दे दूं, एक सबसे बड़ा एनालिसिस कि ट्वेल्थ लेवल में फॉर्म ही नहीं भरे जा रहे हैं। जो बच्चे ट्वेल्थ पास है वो एनटीपीसी में फॉर्म नहीं भर रहे, चौंकाने वाला आंकड़ा है। 33 लाख फॉर्म भरे गए हैं अब तक, 33 लाख, और 25 लाख ग्रेजुएट लेवल के फॉर्म है और ट्वेल्थ लेवल के 8 लाख फॉर्म है, जबकि ट्वेल्थ लेवल के फॉर्म तो ज्यादा होने चाहिए थे भाई। जो ग्रेजुएट है वो भी तो ट्वेल्थ लेवल में फॉर्म भर सकता है, लेकिन वहां 3000 वैकेंसी को देखकर बच्चे फॉर्म नहीं भर रहे। बेटा कभी भी ये वैकेंसी बढ़ सकती है। तो जो बच्चा ट्वेल्थ पास है भैया अगर आपका कोई भाई कर चुका है तो वो ग्रुप डी का वेट कर रहा है, ग्रुप डी नहीं आई तो, और ग्रुप डी की ग्रुप डी की सैलरी और एनटीपीसी की सैलरी में धरती आसमान का अंतर होता है, ठीक है। और चिंता ना करो तुम अपनी पढ़ाई की, तुम अपनी पढ़ाई की चिंता ना करो। कल से हम YouTube पर आपकी फ्री टॉपिक वाइज क्लास शुरू कर रहे हैं। जैसा आपको बताया हमने ये प्रैक्टिस सेट 15 अक्टूबर को प्रैक्टिस सेट शुरू किए थे मिक्स, लेकिन बच्चों ने कहा था सर टॉपिक वाइज सेट लगाने हैं। तो इसी चैनल पर, इसी चैनल को बस आपकी फीस इतनी है कि आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और टाइम को याद करना है। पढ़ाई की चिंता मालवीय क्लासेस यूट्यूब चैनल पे छोड़ दीजिए। शाम को 7 बजे नोट कर लीजिए, reasoning पढ़ाएंगे आपके विकास सर। रात को 8 बजे मैं आपको मैथ्स पढ़ाऊंगा। रात को 9 बजे सुशांत सर, बहुत शानदार टीचर हैं, आपको साइंस पढ़ाएंगे। रात को 9-10 बजे सुशील जादौन सर आपको हिस्ट्री पढ़ाएंगे और आपकी पॉलिटी और स्टैटिक की क्लास सुबह वाले बैच में चल रही है। तो बढ़िया करके तैयारी करिए। जैसे ही आपकी हिस्ट्री खत्म होगी यहां पर ज्योग्राफी स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। तो पढ़ाई की चिंता आप हम पे छोड़ दीजिए, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए वीडियो को शुरू करते हैं, ट्रू एनालिसिस देते हैं, आपको समझाते हैं क्या है कैसे है। आइए पहले स्क्रीन को बड़ा करेंगे, है ना, स्क्रीन को ओपन कर लेते हैं, बड़ी हो जाए स्क्रीन। हाँ बेटा फ्री शुरू कर रहा हूं, बस आपसे सपोर्ट चाहिए, और सपोर्ट सिर्फ इतना सा, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना, बस इतना सा। आ जाओ, अब समझो, पहले ये समझ लो कि इस बार वैकेंसी कितनी कम आई है, ये बहुत जरूरी है बेटा, है ना। देखो सरकार कितनी कम वैकेंसी दे रही है। पिछली बार टोटल वैकेंसी पैंतीस हजार दो सौ इक्यासी थी, इस बार ग्यारह हजार पांच सौ अट्ठावन वैकेंसी है। अब आप सोचो ग्यारह हजार वैकेंसी है और पिछली बार से तेईस हजार वैकेंसी कम है, तेईस हजार वैकेंसी कम है पिछली बार से। यानी इस बार ना जो वैकेंसी है, पिछली बार इसकी तीन गुनी वैकेंसी थी। अब देखो लेवल टू के अंदर जो ट्वेल्थ पास से आता है, पिछली बार पांच हजार वैकेंसी थी, इस बार मात्र एक हजार वैकेंसी है। लेवल थ्री के अंदर पिछली बार चार हजार नौ सौ वैकेंसी थी, इस बार दो हजार वैकेंसी है। वैकेंसी कम होने के कारण ही जो ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है वहां पर बच्चे कम फॉर्म भर रहे हैं। मैं फिर कह रहा हूं भैया, अच्छी वैकेंसी कम है माना, लेकिन अच्छी नौकरी है, फॉर्म भर के पढ़ना शुरू कर दो, ठीक है। सर आ, मैंने प्रयागराज जोन से फिल किया है, गलत कर दिया, अभी समझाऊंगा, आ जाओ बेटा। हाँ, फोर्थ ग्रुप में पिछली बार 161 वैकेंसी थी, इस बार कोई वैकेंसी नहीं है, आ जाओ। लेवल पांच में, लेवल पांच में सत्रह हजार तीन सौ तिरानवे वैकेंसी, इस बार मात्र पांच हजार, सोचो मात्र पांच हजार वैकेंसी है। लेवल सिक्स में पिछली बार सात हजार वैकेंसी, इस बार मात्र दो हजार वैकेंसी। तो यार वैकेंसी तो बहुत कम है। अब वैकेंसी कम है, अब देखते हैं सबसे ज्यादा फॉर्म भर, भरने से पहले समझो, देखिए सही फॉर्म का चुनाव, सही जोन का चुनाव करना कितना जरूरी होता है। सोचो पिछली बार अहमदाबाद की कट ऑफ 88, पटना 87, मुजफ्फरपुर 86, चंडीगढ़ 86, रांची 85, कोलकाता 85। सोचो, और नीचे आ जाओ, नीचे देखो तिरुवनंतपुरम 69, 18 नंबर का अंतर है, सॉरी 19 नंबर का अंतर है। इन दोनों कट ऑफ में 19 नंबर का अंतर है। पेपर सबने सेम दिया है। अगर आपके 70 नंबर होते ना तो तिरुवनंतपुरम में आपकी नौकरी है और यहां पिचासी नंबर पे नौकरी नहीं है आपकी। अहमदाबाद बहत्तर पे नौकरी, चेन्नई चौहत्तर पे नौकरी, जम्मू पिछहत्तर पे नौकरी, गुवाहाटी सोचो गुवाहाटी पिछहत्तर पे नौकरी, बिलासपुर सतहत्तर पे नौकरी। सही जोन का चुनाव करना बहुत जरूरी। बहुत से बच्चे अरे डाल दो कहीं भी पेपर एक, अरे पेपर ही तो एक जैसा होगा, लेकिन सही जोन नहीं चुनोगे, ये UP Police की वैकेंसी नहीं है कि एक ही कट ऑफ लगेगी पूरे यूपी की, एक ही कट ऑफ लगेगी जब आप कहीं से भी हो ना भैया, यहां तो हर जोन की अलग अलग कट ऑफ लगेगी। आओ अब समझो, पहले हम ग्रेजुएट लेवल की बात करते हैं। एक बार कमेंट कर दीजिए आप ग्रेजुएट वाले हैं या ट्वेल्थ पास वाले, एक बार कमेंट कर दीजिए। अब समझिए ये रेड जोन है जहां पर मैं कह रहा हूं आप फॉर्म ही ना भरो, क्योंकि इन इन जोन का कुछ नहीं पता। रेड जोन दो है, ये रेड जोन जबरदस्ती वाले हैं। अब बताओ जैसे मुजफ्फरपुर है, अब मुजफ्फरपुर में आप देखो यहां बारह वैकेंसी है, तो इस जोन में भरने कोई फायदा है? आप बताओ इस रेड जोन में फॉर्म भर के कोई फायदा मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्यों क्यों ही बेल लगे फॉर्म भरना? सिलीगुड़ी अब पटना देख लो, पटना मात्र 111 वैकेंसी। ऊपर से बिहार के बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनके अंदर चुल होगी कि यार हमें तो बिहार में ही नौकरी करनी है, करेंगे तो यही करेंगे वरना नहीं करेंगे, ऐसे बहुत सारे होंगे। तो भैया वो भर चुके हैं फॉर्म, आप लड़ाई मत करना। गोरखपुर बहुत कम वैकेंसी है। अगर किसी को यह है कि सर मुझे यूपी में ही जॉब करनी है तो प्रयागराज मत भरना मेरे कहने से, प्रयागराज, क्योंकि हर बच्चा प्रयागराज भर रहा है। अगर किसी को देखो, वैसे तो मत भरो क्योंकि बहुत से बच्चे भर चुके हैं, लेकिन किसी को लगता है सर मैं यूपी से हूं, मुझे यूपी में नौकरी करनी है, तो वो गोरखपुर भरना प्रयागराज की जगह, क्योंकि गोरखपुर पर किसी का ध्यान ही नहीं है, सब प्रयागराज भर रहे हैं, ठीक है। ये आ जाओ अजमेर। अब राजस्थान के बच्चे इतने, राजस्थान आप सोचो, राजस्थान इतना बड़ा स्टेट है, 9 करोड़ यहाँ की जनसंख्या है, यहाँ पर 25 से 30 लाख बच्चे तैयारी करते हैं, उसमें से 4 से 5 लाख बच्चे यूपी आपके एनटीपीसी का फॉर्म भरेंगे। तो ये तो अजमेर में यही फॉर्म भरेंगे इतने सारे, तो आप यहां फॉर्म ना भरें। और मैंने वैसे अलग वीडियो में कहा भी था कि राजस्थान कोई बच्चा अगर ये है कि सर मुझे घर के पास नौकरी करनी है और मेरा हो जाए, तो अहमदाबाद ही जो रेलवे का अहमदाबाद जोन है, मैं फिर कह रहा हूं, जो बच्चे राजस्थान के हैं अजमेर ना भर के, तो जिनके अच्छा है पढ़ाई लिखाई वो अजमेर भर लो, लेकिन राजस्थान के बच्चे अहमदाबाद भरो। कल एक बच्चे ने मैसेज किया, सर मैं कानपुर से हूं, मैंने अहमदाबाद डाला। बताओ कितना बड़ा मूर्ख है, जब उसे पता है कि राजस्थान का एक एक बच्चा अजमेर भर रहा है तो तू यार कानपुर से वहां क्या करने जा रहा है, ठीक है। आ जाओ जम्मू, जम्मू आरआरबी जम्मू 145 सीट, ये कम है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। अब रेड जोन, ये रेड जोन वो है जो वास्तव में बन चुके हैं। ये बने कैसे, आ जाओ, जैसे भोपाल है, एमपी का मोस्टली बच्चा यही फॉर्म डाल रहा है। आरआरबी मालदा, आरआरबी मालदा आपका ये रहा, ठीक है। यहां पर आपका बंगाल का बच्चा तो फॉर्म कम डालता है, लेकिन हाँ असम के बच्चे यहां पर फॉर्म डाल रहे हैं। तो आप मालदा वैसे भी अच्छी जगह नहीं है, वैसे भी आप डाल दो, ठीक है। आ जाओ प्रयागराज में यूपी का बच्चा भर के फॉर्म डाल रहा है। अब आ जाओ पटना में, कोलकाता। आप कहोगे सर तेरह सौ वैकेंसी है, आपका ये डा, डाटा है खराब। तेरह सौ वैकेंसी को आपने रेड जोन में क्यों डाला? देखो पूरा बंगाल, पूरा वेस्ट बंगाल आपका कहां फॉर्म डालेगा, पूरा बंगाल आपका कहां फॉर्म डालेगा, कलकत्ता में डालेगा। पूरा बिहार फॉर्म कहां डालेगा? आप मेरी बात मानो या ना मानो, अपने बिहारी दोस्तों से पूछो, अपने दोस्तों से पूछो कि फॉर्म कहां डाले भैया। ला, आप लाइब्रेरी जाओ, आप जो वहां पर छोटे छोटे कमरे बने हुए हैं उन्हें कुछ कहते हैं लॉज, लॉज में जाओ। मैंने बात की है बहुत सारे बच्चों से, उनके लॉज में हर एक बच्चे ने कलकत्ता डाला है, हर बच्चा कलकत्ता डाला है। और बिहार के पास भी पड़ता है भाई, बिहार के कुछ बच्चों ने रांची डाला है, कुछ बच्चों ने रांची डाला है, ऐसी बात नहीं रांची नहीं डाला, रांची डाला है कुछ बच्चों ने, लेकिन फिर भी मोस्टली बिहार का बच्चा कोलकाता डाल रहा है। तो जो बच्चा यूपी का है, महाराष्ट्र का है, मध्य प्रदेश का है, राजस्थान का है, छत्तीसगढ़ का है, चंडीगढ़ का, आ, किसी भी राज्य का है, वो बंगाल मत डालो यार। पहले वहां बहुत से बच्चे फॉर्म, वहां तो जिस जिस जहां पर ज्यादा फॉर्म डलेंगे वहां पर कंपटीशन बढ़ेगा, और वहां कंपटीशन बढ़ेगा तो वहां की मेरिट अपने आप ही ऊपर जाएगी। समझो इस बात को।
आपको सर हम फॉर्म का डालें। अब तो यहां पर हमने इतना समझा कि एमपी का बच्चा भोपाल डाल रहा है, राजस्थान का बच्चा अहमदाबाद डाल रहा है, ठीक है, और बिहार का बच्चा कोलकाता डाल रहा है। अब बाकी वाले कहां जाए, आओ समझा देते हैं। अच्छा, ये है येलो जोन, इसके बाद ग्रीन जोन आएगा। ये है येलो जोन। अब येलो जोन का मतलब है स्पेशली स्टेट के जोन, जैसे पहला है रांची, तो मैं यही कहूंगा जो बच्चा स्पेशली झारखंड का है, जो बच्चा स्पेशली झारखंड का है वही रांची फॉर्म डाले, बाकी बच्चे रांची फॉर्म ना डालें। चुल मचती है सबको, उनकी मचने दो। आगे आ जाओ चेन्नई, आरआरबी चेन्नई, ये साउथ का एक अच्छा जोन है और जहां जो बच्चे साउथ के हैं, जो बच्चे तमिलनाडु की तैयारी कर रहे हैं, वो बच्चे फॉर्म डाले, बाकी कोई जबरदस्ती की चुल ना मचाए, वहां फॉर्म ना डाले। आरआरबी बेंगलुरु, कर्नाटक वाले बच्चे काफी हैं फॉर्म डालने के लिए, किसी को अगर स्पेशली कुछ आ, मची है चुल, फॉर्म डाल लो। आरआरबी अहमदाबाद में राजस्थान, देखो गुजरात तो है ही है, राजस्थान भी है, गुजरात भी है, ठीक है, तो यहां पर भी इनकी सीट फुल हो चुकी है, आगे बढ़ जाओ। आरआरबी बिलासपुर, बिलासपुर में एमपी का बच्चा भर के फॉर्म डाल रहा है, साथ में छत्तीसगढ़ का बच्चा भर के फॉर्म डाल रहा है, तो बाकी अब मैं लिख रहा हूं एमपी का बच्चा कहां फॉर्म डाल रहा है, तो अपना समझ। अब, अब आप कहोगे सर मैं एमपी से हूं, मैं कहां डालूं? अरे तो लिख रहा हूं ना एमपी बिलासपुर। सर मैं राजस्थान से हूं, तो राजस्थान से हो तो कहां, अहमदाबाद डालो। कलकत्ता, कलकत्ता में जो बच्चा वेस्ट बंगाल का है फॉर्म भर लो, जो बच्चा बिहार का है फॉर्म भर लो। अब देखो कौन कौन से राज्य हो गए, आ जाओ। अजमेर हो गया, मतलब राजस्थान के बच्चों को बता दिया मैंने, गुजरात का बता दिया, एमपी का बता दिया, छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, या आ जाओ आगे, आगे बढ़े। अब रहा कहां सर, हम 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 कहां से हैं सर? अब बताओ, सुन लो, अब कमेंट कर दो कहां से हो sir. I am from Karnataka. आप कर्नाटक से हो तो अच्छी बात है ना, बेंगलोर डालो। सर मैं अहमदाबाद से हूं, मैं कहां डालूं? अहमदाबाद। सर मैं गुजरात से हूं तो अहमदाबाद डालो। राजस्थान से फिर भी अहमदाबाद डालो। झारखंड से हो रांची डालो, तमिलनाडु से हो चेन्नई डालो, कर्नाटक से हो बेंगलोर डालो, अहमदाबाद से हो राजस्थान, गुजरात, एमपी से हो या तो एमपी से हो तो बिलासपुर डालो, छत्तीसगढ़ से हो तो बिलासपुर डालो। अब आगे सर मैं बिहार से हूं, बिहार से हूं ना तो कलकत्ता डालो, कलकत्ता। अब आते हैं ग्रीन जोन। ये ग्रीन जोन ना उन राज्यों के लिए है जिन बेचारों को वैकेंसी दी ही नहीं गई है। आ जाओ अब ग्रीन जोन की बात करते हैं। पहले आते हैं यूपी वालों के लिए। यूपी वालों के लिए आ जाओ भैया, यूपी वालों आ जाओ, यूपी वाला पान लगाते हैं। अब यूपी वाले बच्चे ये सारे खुले पड़े हैं। देखो मैंने कलकत्ता को हर जगह रखा है इसलिए क्योंकि यूपी वाले बड़े दिल वाले बच्चे होते हैं, ये कलकत्ता भी डाल देंगे और डाल भी दिया होगा बहुत सारे बच्चों ने। आ जाओ यूपी वालों की बात करते हैं, आ जाओ। ये बिल्कुल ग्रीन जोन है। अब ये ग्रीन जोन कैसे है, आ जाओ। इसमें अगर कोई रेड जोन है तो वो कोलकाता ही है, इसलिए मैंने व्हाइट लिखा है पहले से। आ जाओ ग्रीन जोन, इनमें सबसे पहला ग्रीन जोन को सबसे कम मेरिट अगर यहां कहीं किसी की जाएगी तो वो रहेगा आपका गुवाहाटी।
मैं आज अनाउंसमेंट कर रहा हूं, मैंने पिछली वीडियो में बोला है कि अगर सबसे कम कहीं की मेरिट जाएगी वह है गुवाहाटी, क्योंकि बहुत से बच्चे सोच रहे हैं कि यार कमल सर गुवाहाटी की मेरिट कम नहीं जाएगी, क्योंकि यहां पर ना सिक्किम, असम, मेघालय, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, ये सारे, अरे भैया इनकी जनसंख्या चालीस चालीस पचास पचास लाख है, यहां कितने फॉर्म भर जाएंगे। तो अगर आप यूपी से हो और आपको नौकरी की सख्त आवश्यकता है कि सर मुझे सख्त आवश्यकता है, नौकरी चाहिए, तो आप डाल दो गुवाहाटी। आपको यह है सर गुवाहाटी बहुत दूर पड़ता है, आना जाना बड़ा मुश्किल है और नौकरी की सख्त आवश्यकता है, तो आप डाल दो मुंबई या सिकंदर। ये सारे बिल्कुल बेहतरीन जोन है। सिकंदराबाद, गुवाहाटी, भुवनेश्वर, मुंबई बहुत शानदार जोन है। और कुछ भी समझ में ना आए तो भैया जय माता दी कोलकाता, लेकिन बहुत फॉर्म भरेंगे कोलकाता में, ध्यान रखना। कोलकाता में बिल्कुल भी नहीं कहता, मैं कहता हूं मुंबई डालो, भुवनेश्वर, ये चार जोन, ये ऊपर के चार ऐसे आंख बंद करके डाल दो, ठीक है सर। लोकेशन अच्छी। अब देखो बाबू, देखो सच बात तो ये है, लोग जॉब करने के लिए तो सऊदी अरब जाते हैं, जॉब करने के लिए तो लोग कतर कुवैत जाते हैं। और ये मत सोचो सर सऊदी अरब तो हमारा सपना है घूमने का, घूमने जाना अलग चीज होती है, जॉब करने जाना अलग चीज होती है, समझ रहे हो ना। जब आप सऊदी अरब घूमने जाओगे तो होटल में रुकोगे, और जॉब करने जाओगे ना तो एक दस बाई दस के कमरे में दस लोग सोते हैं, वो दस लोग खुद खाना बनाते हैं। अगर दो दिन बाहर खाना खा लेंगे उनकी सैलरी खत्म हो जाएगी, समझ रहे हो, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो। घूमने जाना अलग चीज होती है, जॉब करना अलग चीज होती है। तो वैसे हम कहते हैं अरे घर के पास जॉब करो, पूरी बहुत बड़ी जिंदगी है। जब जॉब नहीं मिलती ना तो जिंदगी बहुत खराब हो जाती है। जिन्हें यह है कि मैं लगा लूंगा, मेरे तो बहुत बल्ले बल्ले, मैं पढ़ने में होशियार हूं, वो तो कुछ भी कर लो। जो घर से मजबूत है वो तो चाहे फॉर्म मत भरो, उसे क्या दिक्कत है। पर सच्चाई तो यह है कि जॉब जरूरी है, इसलिए मैंने समझा दिया कहां फॉर्म भरना चाहिए, ठीक है। आ जाओ, तो ये हुई जोन की बात। अब आगे बढ़ते हैं। यूट्यूब पर प्रैक्टिस सेट शुरू हो रहे हैं, अपना रेडी हो जाओ। एक बात और, आज जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अगर आपने बैच बैच नहीं लिया है तो आज रात बारह बजे तक आप बैच में एनरोल कर लीजिए। आप सभी जानते हैं कि हमने माँ बापू बैच स्टार्ट किया है, इस बैच में हम टोटल आपको कंप्लीट कोर्स करा रहे हैं, ठीक है। आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। बाकी हाँ, सबसे बड़ी बात यह है कि देखिए बच्चों, जो आपका यूट्यूब पर ये एनटीपीसी का जो माँ बापू बैच है, इसकी यूट्यूब पर टॉपिक वाइज प्रैक्टिस क्लास हम शुरू कर रहे हैं। अब जैसे सात बज चुके हैं तो अब विकास सर की रीजनिंग क्लास होगी, आठ बजे मेरी मैथ की क्लास होगी, नौ बजे सर की साइंस की क्लास होगी और दस बजे हिस्ट्री क्लास होगी, ठीक है। नमस्कार।